अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी अपनी वेट हीरा सईद। आज हम बात करेंगे कि अगर आपकी कैट को fungal infection हो गया, जो कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। गर्मियों में क्यों कॉमन होता है? क्योंकि कैट जो होती हैं उनकी हेयर जो होते हैं उनकी पैचेस बन जाती हैं। जब हम उनकी डेली ग्रूमिंग नहीं करते, उनकी हेयर ब्रशिंग नहीं करते, तो उनके नीचे क्या होता है, एयर क्रॉसिंग नहीं होती, जिसकी वजह से वहाँ पे फंगल ग्रो करने लगती है। तो आप लोगों की कैट को अगर इस तरह का इन्फेक्शन है तो आपने उससे किस तरह से बचना है, क्योंकि fungal infection जो होता है ये जूनोटिक होता है। जूनोटिक का मतलब क्या होता है कि ऐसा इन्फेक्शन जो कि कैट से ह्यूमन को हो सकता है, और इसमें जो है आपने क्या ट्रीटमेंट करना है। और इसके अलावा मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि किस तरह से आप UV light के ज़रिए देख सकते हैं कि आपकी कैट को fungal infection है या नहीं है। तो चलें चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अगर तो आपकी कैट को जो है fungal infection है तो आपने एहतियात करनी है, जब भी अपनी कैट को पकड़ना है तो अपने हाथों को अच्छे से वॉश करना है। और इसके अलावा आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैट जो है इसको fungal infection था, तो हमने UV light के ज़रिए चेक किया कि किस तरह से हम फंगल को देखते हैं कि क्या ये fungal infection है या फिर कोई और स्किन इन्फेक्शन है। और इसके साथ ही जो है हम इसकी क्या केयर करेंगे, क्या ट्रीटमेंट करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। आपने सबसे पहले क्या करना है कि आपने अपनी कैट को मेडिकेटेड बाथ देना है। मेडिकेटेड बाथ जो है उसकी बहुत सी वीडियोज़ जो हैं मेरे चैनल पे हैं, आप लोग देख सकते हैं। इसमें क्या करते हैं, हम पायोडीन सर्जिकल स्क्रब का इस्तेमाल करते हैं, इससे काफ़ी हद तक इन्फेक्शन जो होता है वो कैट में कम हो जाता है। और इसके अलावा हम कोनाज शैम्पू जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है क्योंकि ये एंटी फंगल है। और इसके अलावा जो है हम अपनी कैट को कुछ ओरल मेडिसिन भी देते हैं। अगर इन्फेक्शन जो होता है वो ठीक नहीं हो रहा होता तो फिर हम ओरल मेडिसिन की तरफ आते हैं। और एंटी फंगल जितनी भी होती हैं ये हम अपनी कैट को खाने के लिए कम देते हैं, क्योंकि ये कैट के अंदर बहुत सी प्रॉब्लम कॉज करती हैं, जिससे कैट बहुत ज़्यादा डल हो जाती है, डिप्रेस हो जाती है। तो हम जो होते हैं ज़्यादातर ऑइंटमेंट मतलब जितनी क्रीम्स होती हैं वो लगाते हैं, मेडिकेटेड बाथ देते हैं। लेकिन आपने मेडिकेटेड बाथ जब देना है तो हफ्ते में दो दफ़ा देना है अगर इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है। और उसके अलावा जो है आप कौन सी क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें आप लेमिसिल की क्रीम आती है वो यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा ट्रेवो कार्ड आती है और डिफरेंट ऑइंटमेंट आती हैं जो कि आप अपनी कैट को अप्लाई कर सकते हैं। अगर फेस पे इन्फेक्शन है तो आपने क्रीम का इस्तेमाल करना है। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर आपने मुझसे कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम की आईडी जो है वो सेम नेम से है, Dr.hira saeed के नाम से। जाएँ मुझे फॉलो करें और नए नए टॉपिक सजेस्ट करें ताकि हम अच्छी अच्छी वीडियोज़ बनाएँ जो कि आप लोगों के लिए हेल्पफुल हों। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।